गृह मंत्री Amit Shah ने आज संतकबीरनगर में चुनावी रैली को संबोधित किया। इस मौके पर शाह ने विपक्ष पर चुन चुनकर हमला बोला। शाह ने कहा कि बीजेपी के विपक्ष में परिवारवादी लोग हैं। ये कुनबा अपने बेटे बेटियों को मुख्यमंत्री बनाने में लगा हुआ है। सोनिया गांधी अपने बेटे राहुल को प्रधानमंत्री बनाना चाहती हैं। पाक अधिकृत कश्मीर हमारा था, है और हम लेकर रहेंगे। ये भी कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे थे जो उनके भाषण में शुमार रहे।
संतकबीरनगर आया हूं, तब मैं आपको पांच चरण के चुनाव हो गए हैं, इसका परिणाम क्या है मालूम है क्या? मालूम नहीं है। देखो, मैं आंकड़ा बताना चाहता हूं, बता दो, पक्का बताऊं? जरा इस और भी बोलो भाई, बताऊं ना? पांच चरण में मोदी जी तीन सौ दस पार कर कर चार सौ की ओर बढ़ रहे हैं। और भाइयों बहनों, कांग्रेस और Samajwadi Party का सूपड़ा साफ हो। मेरी बात याद रखना, और राहुल बाबा मिले तो बता भी देना, इनको चालीस से ज्यादा सीटें नहीं मिलने वाली है। और अखिलेश बाबू, आपका तो चार का भी आंकड़ा पार नहीं हो रहा है अब तक। मोदी जी निश्चित रूप से इस देश के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं मित्रों, तीसरी बार।